बिना एम्टी के एम्बूलेंस पहुची प्रसूता के घर, देरी के चलते घर में ही नवजात को दिया जन्म, एम्बूलेंस में केबल ड्राइवर मौचूद था शेहर के बड़ोदी शेत्र में समय पर एम्बूलेंस ना पहुचने के चलते प्रसूता ने घर में ही बच्चे को जन्म दे दिया इस मामले की खास बात है कि प्रसूता को लेने एम्बूलेंस में महाजु ड्राइवर ही मौजूद था जबकि एम्बूलेंस में एम्टी मवजूद ही नहीं थी इसके बाद एम्बूलेंस का ड्राइवर ही जच्चा बच्चा को जिला स्पताल लेकर पहुँचा ये पूरा मामला किसी दूर दरास ग्रामी डंचल का नहीं बलकि शेहर के वर्ट सोला का है जहां शेहरी शेत्रोंने के बावजूद एम्बूलेंस समय पर नहीं पहुच पाई जिससे जच्चा बच्चा की जान आफ़त में पढ़ गई ज्वानकारी के मुताबिट शेहर के बढ़ ओदी शेत्र के रहने वाली सविता अधिवासी पत्नी सतीश अधिवासी को प्रिसव पेड़ा शुरू होने के बाद आश्चा कारिकरता पूजा लोधी ने एम्बूलेंस को सूचना दे दी लेकिन एम्बूलेंस समय पर नहीं पहुची इसके बाद प्रिसुता ने घर पर इन अफजात को जन्म दे दिया करीब एक गंटे बाद एम्बूलेंस पहुची लेकिन एम्बूलेंस में एम्टी मौजूद नहीं था इसके चलते प्रसूता को जस के तस हाल में जिला स्पितार लाया गया जहां बच्चा जच्चा की हालत इस थी रहे ले कि हो गई इनके साथ ड्राइबर अकीले गए यह इनका पर इंगे साथ नींखर माले टाले आपको लेने कहें यह दोनों अकेले दी तब तो अकेले थे टाना में ऑकका आज थी अपने 108 को प्वाल किया। करें किना मिलने एक कोई सुनवाई नहीं है। मतलर है कि अशोन किने नहीं हूआ हूँ है। न चुट्टी हो गई अब मुझे बगा रहे हैं अस्पतल वारे। आप बाहर कहां बैटा है। आस्पतल वाली क्या बहुत्ञ है। है और एंबूलेंस वावर कितने बज़ गया कितना टैम हो गया अभी तक कोई वह नहीं कोई और ड्राइबर कर असभाद हुई थे आपके आपके आपके